दोस्तों, स्वागत है इतिशा क्लासेज में। आज का मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का पहला सवाल है, एक चालक में इलेक्ट्रॉन कैसे चलते हैं? एक जब कंडक्टर होता है तो उसमें इलेक्ट्रॉन कैसे प्रवाहित होते हैं, कैसे चलते हैं, किसके कारण चलते हैं? तो ये है वोल्टेज डिफरेंस के कारण, यानी इलेक्ट्रॉन का प्रवाह होता है। What which is Ohm's mathematical expression? आप एक ये स्क्रीन पे देख रहे हैं, ओम्स का गणितीय सूत्र क्या है? तो पहला ऑप्शन ही है I is equal to V by R. चूंकि हम लोग जानते हैं V बराबर I R होता है, इसलिए I बराबर होता है V by R, option A. Second है, वाहन फ्लैशर इकाई में किस प्रकार के प्रतिरोध का उपयोग किया जाता है? यानी फ्लैशर कहें तो flasher unit, vehicle flasher unit में किस प्रकार के रजिस्टर का इस्तेमाल करते हैं? तो इसे आपको याद होना चाहिए, ये ब्लास्ट प्रतिरोध होता है, ब्लास्ट रजिस्टर का इस्तेमाल होता है फ्लैशर यूनिट में व्हीकल के लिए। Which material is required to make integrated circuit chip? IC circuit chip में किस प्रकार की सामग्री की आवश्यकता होती है? तो इसमें जिंक है, स्टील है, सिलिकॉन है, कॉपर है। तो इसमें अर्धचालक यानी सिलिकॉन सेमीकंडक्टर का इस्तेमाल होता है। इलेक्ट्रॉनिक्स प्रतीक जो आप देख रहे हैं इस तरह का, ये किसका है? तो ये सिंबल जो है जनरली डायोड का होता है। डायोड का सिंबल आप फिगर देख रहे हैं, ये डायोड का फिगर है, इसलिए ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर होगा। आइए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। सॉलिड स्टेट स्विच के रूप में किस इलेक्ट्रॉनिक घटक का उपयोग किया जाता है? तो इसमें होता है solid state switch. Solid state switch में जो होता है वो ट्रांजिस्टर का प्रयोग करते हैं। अब देखिए प्रतीक का नाम क्या है, what is the name of symbol? तो अगर कलेक्टर है, बेस है, इमीटर है, तो ये स्वाभाविक है इसका आंसर ट्रांजिस्टर होगा। यानी तीन है, ट्रांजिस्टर में कलेक्टर होता है, बेस होता है और इमीटर होता है। एक तापमान संवेदनशील प्रतिरोध कौन सा है? मतलब टेम्परेचर से सेंसिबल रजिस्टर कौन होता है? डायोड, थायरिस्टर, थर्मिस्टर, ट्रांजिस्टर। तो ये थर्मिस्टर होता है। अब देखिए इंजन के शीतलक यानी कूलेंट के तापमान को मापने के लिए किस घटक का प्रयोग करते हैं? तो थर्मिस्टर का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। What is the permissible voltage drop in electric circuit? किसी भी इलेक्ट्रिक सर्किट में परमिसिबल वोल्टेज ड्रॉप कितना होता है? तो 0.2 वोल्ट का परमिसिबल वोल्टेज ड्रॉप होता है। नेक्स्ट सवाल है आपका, how many cell are in 12 volt batteries? 12 volt battery में कितने सेल होते हैं? तो 6 सेल होते हैं। अगर 12 है तो 6 सेल का होगा। एक सेल, एक जो होगा, एक सेल 2 वोल्ट का होता है, तो छः दूना बारह आपका ऑप्शन बी आंसर होगा।
लेड एसिड बैटरी की धनात्मक प्लेट की सामग्री से बनाई जाती है। तो ये जो पॉजिटिव टर्मिनल होता है, पॉजिटिव प्लेट की बात कर ले लेड एसिड बैटरी में, तो लेड परऑक्साइड का होता है। What is the material negative plate in lead acid battery? तो स्पॉन्जी लेड का होता है, ऑप्शन ए सही होगा। जो निगेटिव प्लेट होता है वो स्पॉन्जी लेड का होता है। What is the colour of positive plate in charge lead acid battery? अगर पॉजिटिव प्लेट जो होगा, अगर फुल्ली चार्ज होगा लेड एसिड बैटरी तो ब्राउन कलर का होगा, यानी ब्राउन कलर का है, इसका मतलब फुल्ली चार्ज बैटरी है आपका। लेड एसिड बैटरी को कैसे वर्गीकृत करते हैं? सेकेंडरी सेल्स, आंसर जो होगा सेकेंडरी सेल होगा। How is the battery capacity express? तो बैटरी की कैपेसिटी एम्पियर आवर रेटिंग से होता है, ए एच जिसको बोलते हैं, एम्पियर आवर रेटिंग से करते हैं। नेक्स्ट सवाल है आपका, विद्युत प्रतिरोध को मापने के लिए किस, विद्युत प्रतिरोध को मापने के लिए किसका हम रजिस्टर का मेजरमेंट करने के लिए किसका उपयोग करते हैं? तो ओम मीटर का आप जानते हैं। जीवित तार से जोड़ना मना ही है, यानी रजिस्टर जो होता है वो ओम मीटर को यानी लाइव वायर से जोड़ना मना होता है। इंस्ट्रूमेंट है ओम मीटर जिसको लाइव वायर से नहीं जोड़ा जा सकता है। ये प्रतीक आप देख रहे हैं सर्किट है, ये किस तरह की सर्किट है तो आप फिगर में देख रहे हैं यहाँ ए के पास आपका ओपन सर्किट का ये दिया हुआ है। What is the name of electrical measuring instrument? ये मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट किसका है? तो ये मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट देख लेंगे, इसका हमने लगाया है। नेक्स्ट है आपका, किस नियम में कहा गया है कि विद्युत धारा वोल्टेज के समानुपाती है और प्रतिरोध के व्युत्क्रमानुपाती? ओम का नियम है। ओम के नियम कहता है voltage directly proportional to ampere, ampere का मतलब करंट, यानी V is directly proportional to I. Option A. केबलों में रंग कोड का उद्देश्य क्या है? Easy identification of each circuit. प्रत्येक सर्किट को हम आसानी से पहचान सकें इसके लिए केबल का रंग दिया जाता है। किस उपकरण में विद्युत आवेश को संग्रहित किया करने की क्षमता होती है? कौन सी ऐसी उपकरण है जिसमें इलेक्ट्रिक चार्ज को हम लोग स्टोर करते हैं? तो ये होता है कैपेसिटर। कैपेसिटर में हम लोग इलेक्ट्रिक चार्ज को स्टोर करते हैं। Which device use to step up the voltage in spark ignition system? जो आपका स्पार्क इग्निशन सिस्टम होता है उस सिस्टम में वोल्टेज जो होता है, वोल्टेज में यानी स्टेप अप करने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं? इग्निशन कॉइल का इस्तेमाल करते हैं। डिस्चार्ज बैटरी, डिस्चार्ज के दौरान बैटरी की ऊर्जा रूपांतरित होती है। जब बैटरी से हम यानी करंट लेते हैं यानी डिस्चार्ज करते हैं तो कौन सी ऊर्जा किसमें परिवर्तित होती है? तो केमिकल एनर्जी कन्वर्ट होता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में।
नेक्स्ट सवाल है हमारा, चार्जिंग के दौरान बैटरी का ऊर्जा का रूपांतरण किसमें होता है? जब बैटरी चार्ज होता है तो ऊर्जा आपका बदलता है electrical energy into chemical energy में। आपका किस सेल में इलेक्ट्रॉन में सबसे कम ऊर्जा होती है? तो आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पढ़ेंगे तो उसमें के सेल इलेक्ट्रॉन जो होता है, के एल एम, के एल एम एन जो है, उसमें के में सबसे कम ऊर्जा होती है। अब बात कर अर्धचालक सामग्री कौन सी है? अर्धचालक सामग्री ऑप्शन में देखिए, यानी सेमीकंडक्टर मटेरियल कौन सा है, तो सिलिकॉन एंड जर्मेनियम है। ऑप्शन सी आंसर सही होगा इसका। अब है अर्धचालक सामग्री को परमाणु संरचना से कैसे पहचाना जाता है? तो जिसकी बाहरी कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं वो सेमीकंडक्टर होता है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। Thanking you.